हाय गाइस, आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं सर्वनाम के टाइप्स की डेफिनेशन एंड एग्जांपल्स को। तो सर्वनाम हमारा छह प्रकार का होता है। फर्स्ट होता है हमारा पुरुषवाचक सर्वनाम, सेकंड होता है निजवाचक सर्वनाम, थर्ड होता है निश्चयवाचक सर्वनाम, फोर्थ होता है अनिश्चयवाचक सर्वनाम और फिफ्थ होता है हमारा प्रश्नवाचक सर्वनाम एंड सिक्स्थ और लास्ट होता है हमारा संबंधवाचक सर्वनाम। तो फर्स्ट है पुरुषवाचक सर्वनाम। जिस सर्वनाम का प्रयोग स्त्री एवं पुरुष दोनों के लिए किया जाता है पुरुषवाचक सर्वनाम कहलाता है। पुरुषवाचक सर्वनाम के अंतर्गत कुछ शब्द आते हैं जो हैं मैं, तू, आप और यह शब्द आते हैं। इसके बाद हम देखेंगे इसके एग्जाम्पल। एग्जाम्पल में है फर्स्ट हमें दिया है मैं फिल्म देखना चाहता हूँ, सेकंड है मैं घर जाना, ये दो एग्जाम्पल आप दे सकते हैं। उसके बाद सेकंड आता है हमारा निजवाचक सर्वनाम। निजवाचक सर्वनाम की डेफिनेशन है जिस सर्वनाम का प्रयोग कर्ता कारक स्वयं के लिए करता है उसे हम निजवाचक सर्वनाम कहते हैं। जब हम किसी शब्द का प्रयोग स्वयं यानी खुद को बताने के लिए करते हैं तो वहां पर निजवाचक सर्वनाम आता है। जैसे मैंने खाना खा लिया, मैं अपना काम खुद कर लूँगा, ठीक है, या फिर मैं अपना काम स्वयं कर लेता हूँ। तो ये जो स्वयं खुद शब्द होते हैं ये क्या होते हैं, निजवाचक सर्वनाम की पहचान होते हैं। इसके अंतर्गत आप स्वयं, खुद, स्वतः आदि आते हैं। एग्जाम्पल देख सकते हैं आप इसके, आप कहाँ से आ रहे हैं। सेकंड एग्जाम्पल है मैं आप चला जाऊंगा, यानी मैं अपने आप चला जाऊंगा। थर्ड सर्वनाम हमारा रहता है निश्चयवाचक सर्वनाम। तो निश्चयवाचक सर्वनाम की डेफिनेशन क्या है, जिस शब्द से किसी वस्तु, व्यक्ति अथवा पदार्थ के विषय में ठीक ठीक और निश्चित ज्ञान हो, निश्चयवाचक सर्वनाम कहलाता है। इस सर्वनाम के अंतर्गत यह और वह शब्द आते हैं। निश्चयवाचक सर्वनाम में क्या होता है, जो चीज उपस्थित है, ठीक है, या फिर जो चीज प्रेजेंट है उसका ठीक ठीक ज्ञान होना, ठीक है, कितनी मात्रा में है, कैसी है, सब कुछ निश्चित होना निश्चयवाचक सर्वनाम कहलाता है। एग्जाम्पल के लिए आप देख सकते हैं, फर्स्ट एग्जाम्पल दिया है आपको, आजकल यह स्वयं नहीं खाता पीता। सेकंड है वह एक बार फिर दौड़ प्रतियोगिता में दूसरा स्थान पर आया। इसके बाद है हमारा फोर्थ अनिश्चयवाचक सर्वनाम। इसकी डेफिनेशन होती है वह सर्वनाम जो किसी निश्चित वस्तु या व्यक्ति का बोध नहीं कराए, ठीक है, किसी भी निश्चित वस्तु या व्यक्ति का बोध नहीं कराता अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहलाता है। इस सर्वनाम के अंतर्गत कोई और कुछ शब्द आते हैं। एग्जाम्पल देख सकते हैं आप इसके, आपके घर पर कोई आया, ठीक है, डाउट है, आपके घर पर कोई आया। सेकंड है कुछ दे दीजिए, कुछ ही किसी चीज का नाम नहीं है, कुछ दे दीजिए, ठीक है। थर्ड है कुछ काम करो, कुछ काम करो इसके बाद हमारा फिफ्थ रहता है प्रश्नवाचक सर्वनाम। प्रश्नवाचक सर्वनाम की डेफिनेशन है जिस सर्वनाम का प्रयोग प्रश्न करने के लिए किया जाए, ठीक है। आपको नाम से ही पता चलता है प्रश्नवाचक सर्वनाम, जिस शब्द का प्रयोग हम प्रश्न पूछने के लिए करते हैं वहां पर प्रश्नवाचक सर्वनाम होता है। इसके अंतर्गत कौन और क्या, ये दो सर्वनाम आते हैं, कौन और क्या। आप कौन हैं, आप क्या कर रहे हैं, ये शब्द हमारे क्या होते हैं, प्रश्नवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। एग्जाम्पल में देख सकते हैं आप, देखो तो कौन आया है। एंड सेकेंड है हमारा, आपने क्या खाया है। इसके बाद लास्ट और सिक्स्थ है हमारा संबंधवाचक सर्वनाम। संबंधवाचक सर्वनाम की परिभाषा होती है जिस सर्वनाम से एक शब्द या वाक्य का दूसरे शब्द या वाक्य से संबंध जाना जाता है, ठीक है। जिस सर्वनाम से एक शब्द या वाक्य का दूसरे शब्द या वाक्य से संबंध जाना जाता है उसे संबंधवाचक सर्वनाम कहते हैं। इसके अंतर्गत जो और सो आते हैं, ठीक है। इसके अंतर्गत जो और सो शब्द आते हैं। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, जिसका, जो कि, जिनको, जिन्होंने, जिनके आदि। तो फ्रेंड्स ये थी आपकी सर्वनाम की सिक्स टाइप की डेफिनेशन एंड उसके एग्जाम्पल्स। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। Thank you so much friends.